बड़ी खबर सामने आ रहे है जैपूर पुलिस कंट्रोल रूम को धमकी की सूचना मिल रही है वाटसेप पर धमकी भरा मेसेज मिला एक यूवती के नंबर से पुलिस को मेसेज गया मेसेज में यूवती ने खुद के किड्नैपिंग की भी बात लिखी है बदमाशों के पास आडी एक्स और हतियार होने की भी बात लिखी गई है अगले साथ दिनों में संसत भवन पर धमाके की बात लिखी गई है ये सबसे बड़ी खबर इस वक्त की आपको बतारे से पहले भी संसत सुरक्षा में चूक होई थी ये बात पत्र में लिखी गई है सयोगी दीपक हमारे साथ जूड़ चुके है दीपक ये बड़ी खबर है संसत भवन पर धमाका हो सकता है कौन है ये? किसने मेसेज लिखा है? क्या बताना चाहती है यूवती? देखिए प्रिंगा ये पूरा मामला जैपूर और भरतपूर से जोड़ा हुआ है यानि कि जो नमबर है वो भरतपूर की यूवती के नाम से है लेकिन जैपूर के जो पुलिस कंट्रॉल रूम है उसके नमबर पर ये मैसेज किया गया है उसके आदार पर जैपूर की पुलिस ने भरतपूर की पुलिस को सूचना दी भरतपूर की जो पुलिस है उसकोरे मामले में जुटी तो बताया गया कि मच्षरागे टताना इलाके की यूवती रहने वाली है लेकिन जब इसे मुझताच की गई तो इसने बताया है कि ये जो नमबर है इस से कोई दूसरा देक्टी ऑपरेट कर रहा है जो वाटसप चला रहा है उस साम से और वो उत्तर प्रदेश में बताया जा रहा है अब पुलेश उस योग की तलाज के लिए उत्तर प्रदेश के लिए रहवाना हुई है वाकि है एश्टी एफ और अन जो टीम है वो भी साथ में मौझूद है और उस योग का पता लगाया जा रहा है कि आकिर उसने किस पार्ट के लिए ये मैसेज किया आकिर वो क्या जो है जाता है क्या बात है जिसको वो इस तरह से मैसेज किया उसने और उस मैसेज के अंदर बहुत कुछ लिखा हुआ है उसमें मतलब इस तरह की गई है कि साथ दिन के अंदर धहमागों की बात है जो है वो की गई है या बड़ा ये पूरा मामला है लेकिन पुलिस ने का है कि हो हो सकता है कि वह बंद गुद्धी युवक हो या पर इस तरह का कोई मामला हो फिलाल भरतपर और जैपुर साय पर यूपी की जो पुलिस है वो इस पूरे मामले में जाज कर रही है लेकिन दिकारियों ने बताया कि यह पूरी तरह से फर्ची कॉल का जो है वो मामला है कि दू मेसेज के पीछे सच्चाई क्या है यह जानना भी बहुत जरूरी है दीपक से होगी विश्नु भी हमारे साथ जूट चुके है आप भी बने रहेगा हमारे साथ विश्नु यह मैसेज सबकी नजर इस मैसेज पर टिकी है क्योंकि कुछी समय पहले संसर सुरक्षा में चूप लेकिन अब तर जो यूटी है क्योंकि पुलिस मोबाइल नंबरों के आधार पर वाट्सअप नंबरों के आधार पर लड़की तब जब पहुंची तो लड़की ने का कि उसमें किसे भी तरी कि कोई मैसेज नहीं किया पर इसके बाद में लड़की में बदाया कि उसका फिवी तर राष्म जायब विए जिसमें ये समभा होताया मैसेज किया है अब मैसेज करने करने का उदस इसके पहुंची पुलार फिलहाल फुलिस की पर्ताल में सामने नहीं आए लेकिन अंधर अधर यहीं कि लड़की को किसी वज्या सबत साने की नियत रखते वे इस मैस सब्सक्राइब्स पल्रीस की जांच, उस लडरकों दूने में लगी हूई है जी पुलिस उस लड़के को ढूंदे में जूटी हूई है, विष्णु बता रहे है इस यह मैससे सहन में जुड़ रजा बता रहे हैए चुच्च कर चौकि शी लडर की नंबर रज़ है적ि रटकश है यह जो यूपती के नाम से मौवाइल नमर रचेट है लेकिन यूपती ने बता है परिचित लड़का है वो इस नमर को अपरेट करा है और उसी ने इस तरह का मैसेज करने की जो बात है वो सामयारी तो लड़की के आदार पर पूर्चाथ के आदा बात यूपी के नाम से मौवाइल नमर रचेट है उसको फसाने के लिए इस तरह का मैसेज किया हो या फिर अनमर बात हो तो इसको लेकर कि पूलिस लगाता जो कि हूई है पुलिस का कहना है कि जब वो लड़का ग्रप्च में आएगा तो पोश्टार्ट के बाद ही कुलासा हो पाएगा कि आखिर उसने इस तरह का मैसेज क्यों किया और इस मैसेज के पीछे उसका उत्यस्त क्या है यह की निकल करके सामने आगे फिलाल इस पूरे मामले में जब पुलिस इसे पहले संसर सुरक्षा में बड़ी चूक हुई इसे गंभीरता से लिए जाने की जरूरत है इसे लिए लगातार पुलिस नमबर को क्या उसके बाद में यूपी एस्टेव की टीम की साथ मिलके उपरेशन चुनाई जा रहा है और उसी बीच में संसद भवन उसके लावा एध्या और जैपुर में ये धमागे करने की बाद RDS के जरी मैसेज में की गई अब तक की बात खास बात है और है कि जहां अब तक ऐसे मामलों में यदि कोई धमकी बड़े फोन आते से पहला बार ऐसा है कि मैसेज किया गया यानि कि जो जैपुर पुलिस की हेल्टाइम नमबर वाट्सअप नमबर है उन पर मैसेज के जरीए ये धमकी दी गई है साथ में बताया कि लड़के जो हैं वो RDS लेकर के गोव रहे हैं तो बेहर गंबीर ये पुरा मामला है और कहीं न कहीं पुलिस आने वाले वक्त में इस पता चल पाया है क्या और चुंकि लड़की भरतपूर की उसने कुछ बताया यूवक की बारे में और कुछ जैजेसे ही जैपूर की पुलिष ने बलतपूर पुलिष से संपरक किया, तो ये मत्वागेड थाने का पूरा मामला बताया जा रहा है。 उसके बाद में जहां मत्वागेड जो थाना दिकार divis थाने हमारी बात भी पुरी तरह प्रम्न प्रम्न का मामला हो सकता है और जिसकी बजय से कोई आपस में अनवन हुई और उसकी बजय से जो लड़का है वो युक्तिक के शलाप इस तरह है कि जो मैसेच करके और एक कोई हुद्जेस क्या है उसका यह तो उसको घृपकार करने के बाद ही पता अभी इस पूरे मामले में पुलिस चुटी हुई है तो इसके बाद पूलिस उप गई हुई है जैसे ही है तो आप दोनों से होगी नजर बना रखेगा क्योंकि यूपी एस टीएफ से लेकार जैपूर पुलिस और भरतपूर पुलिस के और से भी